श्रीरादेरदे भक्तों संसार में प्रलोभन बहुत हैं उन प्रलोभनों से मुब्त होने के बाद ही इश्वरी राजी में प्रवेश होता है पर महराज, प्रलोभनों को त्यागना सबके बसकर नहीं होता है प्राय अव्यक्ति जान बूद करके प्रलोभनों की प्राप्ति के लिए प्रयत्रशील हो जाता है और यहां तो पुडिया बाबा को स्वयम दिया जा रहा था सब कुछ मंत्र सिद्धी, धन, संपत्ति और विवा के लिए कन्या विदे रहा था जिसके पात्र सिद्धी थी लेकिन उनको तो बहुत बंधन लगा और मुझति निकला हाई हाई सिद्धी के लिए विवा बाबा ऐसी सिद्धी हमें नहीं चाहिए यह तो दोखा है प्रलोभन में खास्मा है इतना ब्रह्मचरी का उस समय महराज टभाव था विवा का अर्थ उनोंने सोचा कि सर्वनाश है मैं भूल कर भी चक्र में नहीं पर सकता और फिर आगे इस टीमर से ब्रह्मपुत नदी पार करके ग्वाल पाड़ा पहुंचे जहां भी जाते थे घोर एक आंत में निवास करते थे दूनी लगा कर बैठते पास में त्रिशूल गड़ा रहता है सुर्य और अग्नी की किरने पढ़ने से त्रिशूल दुगुना चमकता था इस प्रकास पंजय में अग्नी स्वरूप श्री ब्रह्मचारी जी बुडिया बाबा उस्तमे ब्रह्मचारी जी कह जाते थे वो अपने दिव्य ते जो में मुखमंडल से दशों दिशाओं को जगमगा रहे थे रात दिन एक आचन से बैठने का अभ्यास करते थे क्योंकि इनको विश्वास था कि निरंतर एक आचन से बैठने से आवश्य उर्धरेता हो जाओंगा वो आप लोगों को उर्धरेता का ताथ पर वीरियक्षय नहीं होगा वीरियपात नहीं होगा वो उर्धुगामी हो जाएगा उपर की और जाएगा उससे दैवी शक्ती प्राप्त होगी ईश्वरी कृपा प्राप्त होगी और इसी उद्देश से निद्रा तंद्रा आलश्य इस सब को जीत करके निरंतर साधन में जूटे रहते थे और वक्त भोजन प्रशाद भी बहुत अल्प मात्रा में लेते थे जिससे नीद नाए रात दिन गायत्री का जब करना दाल शाक चावल मिला करके एक लोटे में पकने के लिए धुनी में रख देते थे कभी कभी उसमें आठे के गोले से बना कर डाल देते थे तो वह भी आठे के गोले जो तो होते थे उसको भी पा लेते से दाल साथ के साथ और रात्री में जागते हुए दुर्गा मात्रा को देशी जगा रहे थे नव दुर्गा को अगनी प्रद्वलित हो रहा था मानो कामारी शंकर अपने जटाएं विखेर करके तेजो में नेत्रों से निर्भाई होकर अपने गंतवे लक्ष को निहार रहे इतने में ही शेर और शेरनी गर्जती हुई आई और दोनों के नेत्रों को तेजो में नेत्रों ने चका चोंद कर दिया। क्रूरता उनके सुभाव से लुपत हो गई। दोनों ही सूंग थे और मानों जुहारते हुए चले आए। यह थी पुरुष शिंग की महिमा। क्या सामानी पुरुष शेर और शेरनी की जंगल में आने प्रतिक सकता है। यह तो ब्रह्मचारी का तेज था जो निर्भैता पुर्वक बैठे हुए जब करते रहे। जिलने जुलने और घबडाने की कोई बात नहीं थी। इससे आगे परशुराम कुणतक की आत्रा की वहां क्षत्रियों पर विजय प्राप्च करके परशुराम जी ने तब किया था। इसी प्रकार फिर नर्मांस भोजी मनुष्यों और मदोन मादनी कामेनियों पर विजय प्राप्च करके परशुराम जी आध्भूत विजय प्राप्च की इस प्रांत में बढ़ा जंगल था रोक्तम। इसके मांस और मनुष्य भी थे जो मनुष्यों के मारक खा जाती थे। ऐसे क्षेत्र में गय थे माराट्च कि वहां कुछ साधू जाता तो कहते थे काशी लामा आया है। इसने सब तीर्टों के यात्रा किये। इसके मांस और रधिर बहुत पवित रहें। इसे खाने से जीवन पवित्र हो जाएगा और पित्रों का उद्धार हो जाएगा। चल बड़े भागे से ऐसा उसर मिलता है। इन नर्भक्षियों के भाय से लोग प्राय उदर जाते ही नहीं थे। आप सोचें कि कितना भारी अज्यान है सत्संग न मिलने के कारण। कि सेवा के जगे वो जो भजन किये लोग उनको खाने पर भूश्वास था। कि उनको खा जाएगे तो पित्रों का उद्धार हो जाएगा, जीवन पवित्र हो जाएगा। तो संतों को मार करके खा जाने वाले नर्भक्षी लोग उहां जंगल में रहते थे। और माराज लोगों के मना करने पर भी जब उस जंगल में प्रवेश करने लगे तो माराज जी को मना किया जाएगा। आप इस जंगल मत जाओ। नर्भक्षी लोग रहते हैं, खा जाते हैं संतों को। लेकिन फिर भी चले गए माराज जी, अथात ब्रमिचारी जी। परन्तों ब्रमिचारी जी ने त्रिशूल उठाया डराने के लिए। और तीब्र द्रिष्टी से उसकी देखा, वो द्रिष्टी जगजन्नी की द्रिष्टी से मिली हुई थी। वो त्रिशूल महिसाफुर मरदनी के त्रिशूल से सटा हुआ था। देवी कवच धारन के हुए था। अतव नर्भक्षियों का सास नहीं हुआ। सब के हाथ जहांके तहां रुप गए, कोई बाल बांका नहीं कर सका महराज। और आगे बढ़ने पर एक संकर्ण उपस्चित हुआ। वहां की यूतियां बहुत रूप वती होती है। उनका रूप लावन ने यूकों को पागल कर देता है। जब ये यूतियां किसी साधू को फंसा लेती हैं, तो उनके माता पिता उन्हें प्रोथाइत करते हैं और करते हैं कि शाबास तुमने बड़ा बहादुरी की काम किया। वे अपने कन्या की विजय सोचित करने के लिए साधू के एक जटा काट करके ध्वजारूप से खंबे में बाँद कर अपने मकान पर लगा देते हैं। अपने लड़की की विजय से प्रसन्द हो करके प्यार से उचे चुमते हैं और उसके चंगुल में फंसे हुए साधू से कहते हैं। महराज युवहां के जंगल की सब्धेता की बाते हैं। सामान्य शहर गाउं की बाते मत तमजना आप। साधू से कहते हैं वो लो कि आनन से रहो चिंता मत करो। लो भेंड और आनन से विहार मैटी वन विताओ। इस प्रकार धीरे धीरे उसे अपने मिला लेते हैं। और माराज ब्रह्मचारी जो उडिया भापा जे उस बात में बनते हैं। उनको अनेक सुंदरियों ने घेरा। परन्तु त्रिशूर उठा करके कहा। उनकी वीरता, धीरता, तेज और ब्रह्मचारी निष्ठाने अइसा प्रभाव डाला कि वो देवांगना जेसी सुंदरियां स्तंभित और वंचित होकर के हार मान कर चल पड़ी भाग गए। करने लेगी यह तो कोई अद्भूत देव मानुष है। उनकी दर्शन से उनकी विक्रत दिष्टी लुक्त हो गई माराथ, अनिस्त्रियों के। और उनकी प्रती गव्रवत दिष्टी जागरत हो गए। फिर पास आने का सहाच नहीं हुआ। यह सामान्य मनुष्यों की बात मैं नहीं आपको सुना रहा है। इस प्रकार काम और क्रोध पर विजय पाकरके फिर काम आक्षा लौट करके आई। वहां मा का दर्शन किया और उनकी कृपा दिष्टी की स्मरण से गदगद हो करके बड़ा पेटा नाम की जगह पर फिरो गए। और वहां भगवान काली कांत का दर्शन किया। गुम्ते गुम्ते रानी गंज पूंचे। वहां एक सपन देखा। एक सुंदर पुष्रवाटिका से सुषोवित राजमाल है। उसके द्वार पर एक पहरिदार है। और उसम बिना रोक रोक प्रवेश कर गए। अन्तापुर में पहुचने पर हजारों देवांगनाय दिखाई दी। उनकी अलवकिक सुंदर्ता से वह सारा स्थान भरपूर था, जगमगारा था। और वहां पर पहुचने पर सोचा कि यहां तो नहीं जाना चाहिए। यहां द्रिष्टी जालना भी ठीक नहीं है। फिर वहां से भाग चूटे। फिर कोई आवाज हुई जोड़की। यह स्वपन में सब जेखा था बक्तुर। और आवाज जब हुए तो निद्रा चूटके स्वपन भंग हो गया। महाराज जी कहते थे कि इस सारा संसार जगदंबा की फुलवाडी है। इसमें इस त्रियां भी उस फुलवाडी को अलंकृत करने वाले पुष्पों के समान है। जो इन पुष्पों पर दृष्टि नहीं ढालते हैं केवल जगदंबा पर ही दृष्टि ढालते हैं। वे ही प्राप्ट कर सकते हैं सब कुछ। नहीं तुफस जाते हैं। और रानी गंचे गोहाटी गये, वहां का माक्षा मंदिर में जगदंबा के दर्शन किये, फिर भगवान कालिय कांत के दर्शनार्थ बड़ पेटा पोंचिये। अब ही महराज जी का नाम उर्य भाव नहीं पड़ा था, ब्रह्मचारी वासुदेव स्वरूप नाम था और भाक्त और भगवान दोनों ही वासुदेव स्वरूप थे। भगवान वासुदेव की चल अचल दो रूप हैं उनमें सर्ण्यासी भगवान का चल रूप है और श्री विग्र उनके अचल रूप है तो ये कालियकांत भगवान श्री कृष्ण के अभिन सखा अरदुन के पुत्र बभुरु बाहन के स्थापित के हुए इस प्रकार बभुरु बाहन ने स्वहम श्री कृष्ण भक्ती रस का पान करते हुए प्रजा को भी उस रसामृत का स्वधन कराया था जब से नगर बसा तभी से भगवान की सन्नीदी में एक जोती जलती रहते हैं खंड जोती लोगों की मान्यता है कि जिस समय वो जोती लुप तो भी उसी समय नगर भी नश्ट हो जाएगा अतर राजा और परजा दोनों ही इस अखंड जोती में गृत डालते रहते हैं जिससे बुझे नहीं कभी जिससे भगवान कालियकांत का अशिरवाद प्राप्त हो जाए और वंश परमपराभी जोती के समान ही अभी चिन चलती रहे भगवान कालियकांत का दर्शन प्राप्त करके विर्दय में बड़ा भावर सुमड़ा और फिर श्री कृष्ण भक्ती रस भूमे में कुछ दिन ठारने का निश्चे किया वहां केले का जंगल है उसमें जंगली हाथी स्वच्छंद रूप से केलों को खाते और उखारते विचरते हैं वे ऐसे उनमत होते हैं कि जो उनके सामने आता है उसे ही मार डालते हैं हाथी हो लोग उनसे भाईवीत और सतर्क रहते हैं परंत इन पूरुष श्रिंग ने तो निर्भय और निर्द्वन्द होकर उसी जंगल में अपना तिशूल गाड़ दिया और धूनी च चिक सुनाया था तो उनके गुरुदेयो उड्या बबावी उसी प्रकार रहे थे गन गोर जंगल में पहार में गुफाओ में उस जंगल में जहां कि बात में आपको सुना रहा हूँ जयां अट्वाल में हाथी घुमते रहते हैं और कोई सामने आ जाया तो उसको मार भी ड वहां गुप्त रूप से लोगों को बिना बताए रहते थे, और वहां की प्रजा ने फिर भी देख लिया, तो उनके सुन्दर तेजसिस रूप को देख करके, मनिपुर की राजमाता को सूचना दी, कि एक देव मानुष आया हुआ है, और आध्युती नाइस्ठिक ब्रह्म जोती हैं, आप दर्शन करें, उनके दर्शनों से बंचित नर हैं, राजमाता ने गुप्त चरों द्वारा उड़िया बाबा जो थे, पर मुचारी जी उनके विशेम पता लगा, उन्होंने का माता ज हैं, उनके मुखमंडल पर जोती चमकती रहती है, और उन्हें आग्रह करके, आप अपने महल में ले आईए, जिससे आप उनकी सेवा कर सके हैं, तब राजमाता ने जा करके, श्री ब्रहमचारी जी महराज को प्रणाम किया, ग्रिप अविट्र करने का आग्रह किया, तो माता को बड़ी परस्चन नता हुई, राजमाता को, महराजी का दर्शिन करके, और चित्त में संकल्प किया, कि मैं अपने एक मात्रयोगी पुत्र को इन से अभश्य मिलाऊंगे, इधर इन्हों ने देखा कि राजमाता, श्री कृष्णी की परम भागता लग रही, सत् इसलिए उनकी प्रार्थना स्विकार कर लिया, महराजी, राजमाता के साथ महल में प्रवेश किया, वहाँ एक उंची सिंगहातन पर राजमान कराया गया, कि इन तो इधर उधर द्रिश्टिपात करने पर आश्चरिका ठिकाना नहीं था, जो कभी आँखे नहीं खोलते थ क्या दिखा, समस्त श्री कृष्ण लीला चंदन की लकड़ी में खुदी हुई है, मनुचंदन का राय के महराज, आपको केवल चर्चित करने से ही मैं संतुष नहीं होता, आप मुझ में उतप्रोथ हो जाएं, और आप में उतप्रोथ हो जाओं, यही प्रेम सगाई की मां इस प्रकार लिला पूर्शोत्तम ने अपनी समग लिलाओं में उतप्रोथ कर लिया, थोड़ी सी चंदन की सेवा ने मानुच्याम और श्याम को उनके लिला परिकर सहित मोल दे लिया, इस लिला चित्रन को देख करके, उनके हिदय पर अंकित व्रिंदावन विहारी, व्रिंदावन अस्थाली और व्रिंदावन माधुरी ने भाव जोर कर दिया, और श्री ब्रह्मचारी जी का रोम रोम नाचुठा और कंठकदगद हो गया, अपने भाव को बहुत छिपाया, लेकिन राज माता ने ताड़ लिया, तो बोली महराज ब्रहमचारी जी, इस लिला चित्रन का उदेश ये है कि नेत्र अन्यत्र न जाएँ, श्याम ब्रह्म द्रिष्टी में कर जाएँ, श्याम ब्रह्म जो है न हमारे प्रभू, उन्हें में द्रिष्टी कर जाएँ, और श्याम लीला मृत्र, शिंधु में लीला का जो अमृत्र सिंधु है, उसमें घुल मिलकर के चित लहराता रहे, इसका एक मात्र उदेश ये है, जैसे बने वैसे ही बुद्ध कृष्ण रस्ते भावित रहे, आपसे एक प्राठना और है, मेरा एक मात्र पुर्त्र इस राज्य का अधिकारी है, उसके पिता बाल्या वस्ता में ही परलोग प्रयाण कर गए, किन्तु इस बालक ने जैसे जैसे हो संभाला, वैसे वैसे इसको एकांत वास और भगवद भजन की और ही रुचि बढ़ती गई, मैंने भी खुशी मनाई, अच्छा है बच्पन से इसे भगवद भक्ती में अनुराग है, इस बाल भक्त पर भगवान अवश्य कृपा करेंगे, हम दोनों प्रात चाहिख टीन बजए से मध्यान होने तक, बल्कि मध्यान के बात तक तीन बजए तक, प्रात तीन बजए से, साम के तीन बजए तक बारगवध पंते, भग और भजन में तक पड़ रहते हैं। फिर उसके बाद भात, केला, शाक और मुंग की दाल भगवान को भोग लगाते हैं। और प्रभु को भोग लगाने के बाद वही प्रसात पाते हैं। उसके पश्चात स्वाध्यायारी करते हैं। और रात्री में नव बजे से ग्यारा बजे तक माता ने कहा, राज माता ने कि मैं कचहरी करते हूं। बालक अब वयस्क हो गया है। उसका शील सभाव अच्छा है। उसने आज तक मेरे सिवा किसी अनिस्तरी का मुख नहीं देखा है। मैं अब बृद्धो हो रही हूं। आप उसे समझा दें। वो कुछ राज काज समझा ले और मैं अपना अन्तिम जीवन समझा दूँ। तुम्हारा जी। शी उडिया बाबाजी बोले अपने पुत्र से मिलाये मां। और मां राज कुमार की पूजास ठली में ले गई माराजी को। यूराज ने सास्टांग प्रणाम किया और दर्शन करके उभावर बुर हो गया। मां की इच्छा प्रकट किया माराजी ने राज समहलने का अनुरोद किया। राज कुमार ने का माराजी क्या को। मेरा बाल चापल लिक्षमा करें कि यह संसार अजगर है, मौ फाड़े बैठा है। रागत द्वेश इसके दांत हैं। इनी से सब कुछ चबा जाता है। मैं तो इस रागत द्वेश में व्योहार में पढ़ना नहीं चाहता हूं। महाराज, कैसा अद्वुच राज कुमार था हूँ। महाराजी ने सोचा, पुडियवाबने, कि यह कोई पूर्व जन्म का योगी है। इसका ऐसा संयम है, ऐसी तनमेटा है। सभी को नहीं ऐसा हो सकता है। जिस मननचील सादक का अन्य प्राणियों के साथ दर्षन, सपर्षव और संभाषण भी नहीं होता। वो परमनिश्रयस को प्राप्त कर लेता है। फिर महराज राजमाता को आशाशन दिया। और जंगल में अपने स्थान पर चले गए। जिस समय जापान ने मनिपुर पर आकमर किया था। उस समय महराज जी बड़े भरे हुदे से कहा करते थी। अरे उस बाल योगी और लीला चिट्चन को जापानियों ने नस्षदो नहीं कर दिया। इतना महराज जी को राजमाता के पुत्र, राजमाता की भक्ती और राजमाता के यहां जो लीला चिट्चन था। वो सब इतना प्रिय लगा था महराज जी को कि महराज जी को याद आने लगी कि जापान ने मनिपुर पर आकमर करके। मनिपूर में विराजमान इन महान महान ठाकुर जी की पदार्थों को पार्षिदों को कर्ष्ट तो नहीं पुंचाया उस बालयोगी से मिलकर के सरवेंद्री संयम और योग में शृत वाक्तियोग से जीवन में क्या-क्या विकास हो सकता है यह देख करके चित बहुत जीटाजी में भगवान ने कहा है ना असंग शस्त्रे निड़े निछित्वा तत्व प्रदम तत्व परिमार गितव विन ना यह पंद्रवनिध्या में घत्तों गीताजी में भाव यह है कि असंगता रूपी अर्थात अनासक्ती रूपी सुद्र सस्त्र से संसार बंदन को काट कर फिर उस परंपद की खोज करनी चाहिए जो प्रभु ने गीता जी के पंद्रवाइद्या में कहा ना महराज जी को लगा कि यह बिलकुल राजमाता का बेटा राजकुमार तो उसी तरह का है और बहुत प्रसन्नता हुई महराजी को पुरिया बाबा को ऐसे राजवाइभाव में रह करके भी इसका रहते भी नहीं रहना और देखते भी नहीं देखना कैसा आज बुत है पुरिया बाबा को राजकुमार जो वास्तों में योगी था बहुत प्रिलगा क्योंकि भोगी राजकुमार नहीं था सच्चा योगी था राजमाता भी निरंतर यूगल चरण मकरंद क्या स्वादन और लीला रस में मधुकरी की भाती उनमात्य रहती थी इस प्रकार योग रस मधुक ब्रह्मचारी जी योग रस के साथ भक्ति रस और ज्ञान रस इस दिव रस की मधुकरी करके काली कांत भगवान के दर्शनार्थ बड़ पेटा पहुंचे भक्तों पहले योगी थे फिर ज्ञान रस और भक्ति रस इस तरह से भगवान ने इनको प्रदान कराया राजमाता और राजकुमार की माध्यम से फिर इसके बाद महराजी बड़ पेटा जाते हैं और वहां भगवान शिव के मंदिर था उसके अध्यक्ष एक ब्रमचारी जी थे वहां दर्शनार्थ गय तो देखा कि ब्रमचारी जी अत्यन्त रुग्ण है रुम की सेवा करने वाला कोई नहीं तो महराजी को बड़ी द आए भगवान के फिर आच्हारी जे ग वहां तो यो अध्यक्ष थे उस मंदिर के ब्रमचारी जी भी सेवा में लग गए महराजी और शिव जी के सेवा में लग गए ऐसे महान, सेवा प्रायन, महराजी को प्रणाम करके आज यहीं गुराम दे रहा हूँ श्रादेरा दे दे, श्रादेरा दे